हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन पढ़ाई में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग को पहले से ही विदित है कि हम लोग नो योर डिस्ट्रिक्ट की सीरीज चल रही थी हम लोगों की, जिसमें हम लोग मध्य प्रदेश के कुछ इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट डिस्कस करने वाले थे। तो आज को आज उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम नो योर डिस्ट्रिक्ट की सीरीज़ में चंबल संभाग को डिस्कस करना डिस्कस करने वाले हैं, जो कि चंबल संभाग के पहले हम लोगों ने भोपाल संभाग को डिस्कस किया, जिसमें रायसेन, सीहोर और भोपाल वगैरह को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं भिंड जिले को। भिंड जिला जो कि चंबल संभाग के अंतर्गत आता है, इसकी अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहले इसका हम लोग प्राचीन यानी कि इतिहास देखते हैं। तो इतिहास में इसको जो भदावर कहा जाता था, वो भदौरिया राजाओं का जो यहाँ पर शासन हुआ उनके कारण इसको भदावर कहा जाता था। और यहाँ पर एक और महान ऋषि हुए हैं, भिंडी ऋषि, जिनके नाम पर इस डिस्ट्रिक्ट का नाम भिंड पड़ा है। ठीक है, हम लोग आगे चलें तो एमपी का जो सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है वो भिंड ही है। इसमें लिंगानुपात 838 पर हजार पर है, यानी 838 महिलाओं पर 1000 पुरुष। ठीक है, इसकी अगर हम लोग बात करें तो यहाँ से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है। वो क्वेश्चन ये है कि लिंगानुपात किस आधार पर मापा जाता है। तो एक बात ध्यान रखना, पर थाउजेंड पर लिंगानुपात मापा जाता है। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है और पूछा भी जा रहा है। इसके लिए ऑप्शन दे देता है हंड्रेड, थाउजेंड और टेन थाउजेंड। ठीक है, इस प्रकार से कुछ आपको ऑप्शन दे देता है और इसी में पूछ लेता है कि लिंगानुपात किस आधार पर मापा जाता है। तो इसको ध्यान में रखेंगे विशेष तौर पर। जो भिंड है इसको बागियों का गढ़ भी कहा जाता है और इसके अंतर्गत एक तहसील पड़ती है रौनी। भिंड के अंतर्गत एक तहसील पड़ती है रौनी। रौनी जो है जनसंख्या के आधार पर सबसे छोटी तहसील है मध्य प्रदेश की। याद रखना, मध्य प्रदेश की सबसे छोटी जनसंख्या के आधार पर जो तहसील है वो रौनी है, जो कि भिंड डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत पड़ती है। ठीक है, अगर हम लोग भिंड की प्रमुख फसलों की बात करें तो यहाँ पर जो प्रमुख फसल है वो सरसों है। लेकिन भिंड डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत एक तहसील पड़ती है गोहद, जहाँ पर काली मूछ वाला चावल उगाया जाता है। यहाँ पर जो काली मूछ वाला चावल है ये प्रसिद्ध है और इसको हाल ही में जीआई टैग दिया गया है काली मूछ वाले चावल को। तो बताइए ये कहाँ का काली मूछ वाले चावल को जीआई टैग दिया गया है, इसको कमेंट में लिख के आपको आंसर देना है। ठीक है, यहाँ का एक प्रमुख पर्यटन स्थल है जिसे गौरी सरोवर पर्यटन स्थल के नाम से जाना जाता है। अब हम लोग बात करें अगर यहाँ के बांधों की, तो एक महत्व इसका यहाँ पर स्थित है बैसली बांध। और भिंड डिस्ट्रिक्ट की अगर हम लोग मिठाई की बात करें तो भिंड डिस्ट्रिक्ट की जो मिठाई है वो भिंड के पेड़े हैं, जो कि विश्व प्रसिद्ध पेड़े हैं। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं भिंड के कुछ पर्यटन स्थलों पर, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो जो भिंड का प्रमुख पर्यटन स्थल है वो सबसे पहले बात करेंगे हम लोग गोहद का किला की।
गोहद का जो किला है ये राजा जाट महासिंह ने सोलहवीं शताब्दी में इसका निर्माण करवाया था और इसे हाल ही में यूनेस्को द्वारा धरोहर सूची में शामिल किया गया है। अब यहाँ पर एक फ्रेंड्स न्यू टर्म आ जाता है यूनेस्को। यूनेस्को की अगर हम लोग बात करें, यूनेस्को की फुल फॉर्म होती है United Nation Education Scientific Cultural Organisation. इसकी अगर हम लोग बात करें तो इसका हेडक्वार्टर पेरिस में स्थित है और इसका स्थापना 1945 में की गई थी, ठीक है। तो ये जो यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है वो गोहद का किला है। हम लोग चलते हैं अगले पर्यटन स्थल की तरफ। अगला पर्यटन स्थल है मालनपुर। मालनपुर को दूसरा सूखा बंदरगाह भी कहा जाता है, ठीक है। हम लोग अगले पर्यटन स्थल के ओर चलते हैं, आलमपुर की छतरियां, जो कि होलकर वंश द्वारा यहाँ पर स्थापित मतलब बनवाई गई थी। यहाँ पर एकमात्र सबसे इम्पोर्टेंट जो पर्यटन स्थल है वो है अटेर का किला। अटेर का किला क्यों इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यहाँ पर इम्पोर्टेंट लिख लीजिए। वो इसलिए है क्योंकि जो महाभारत में देवगिरी पहाड़ी का पर, देवगिरी पहाड़ियों का वर्णन है ना, उसके ऊपर यह स्थित है अटेर का किला। ये भदौरिया राजा मदन सिंह के द्वारा सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में बनवाया गया था। और इसमें इस जो ये अटेर का किला है इसमें एक विशेषता की बात करें तो विशेषता कहिए चाहे कुछ भी कह लीजिए, यहाँ पर एक दरवाज़ा है, मेन दरवाज़ा जिसे कहा जाता है, उस पर उसे खूनी दरवाज़ा का नाम दिया गया है क्योंकि यहाँ पर आज भी, ये साढ़े तीन सौ साल पुराना है लगभग, तो यहाँ पर आज भी खून टपकता है इसके मेन दरवाजे से। और यहाँ पर बारह खम्बा महल स्थित है। तो ये अटेर के किला की इम्पोर्टेंस हो गई। और ये डिस्ट्रिक्ट भिंड डिस्ट्रिक्ट की कुछ इम्पोर्टेंट थी, इम्पोर्टेंट पॉइंट थे जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो ये थी हमारी भिंड डिस्ट्रिक्ट की सीरीज़। कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।